जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.3 का क्वेश्चन थ्री का पार्ट टू। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें हमें इस समीकरण के बीज शोधने हैं, बीज निकालने हैं। ओके, तो ये हमारा समीकरण है। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से तिरछी गुणा, तो x minus seven minus x plus four upon छेदों की गुणा एक्स प्लस फोर और x minus seven is equal to ग्यारह बटे तीस। ओके, अब यहाँ से माइनस हटा देंगे तो ये हो जाएगा x minus seven minus plus minus minus plus minus. Okay, अब यहाँ पे हम कर देंगे इनकी गुणा। देखिए x की x से की, इस x की पहले इस पूरी टर्म से, तो x को x से किया तो एक्स स्क्वायर, फिर x की माइनस सेवन से तो सेवन वन ज़ा सेवन माइनस सेवन एक्स। अब फोर की इस पूरी टर्म से तो चार एकम चार एक्स प्लस माइनस माइनस सात चौक अट्ठाईस बराबर ग्यारह बटे तीस। ओके, अब देखिए यहाँ पर x से x cancel, सात और चार दोनों माइनस के हैं तो माइनस माइनस प्लस सात और चार ग्यारह माइनस ग्यारह। ओके, यहाँ पर एक्स स्क्वायर, सात एक्स में से चार एक्स गया तो हमारे पास बचा माइनस थ्री एक्स और माइनस अट्ठाईस। ओके, अब इस इस ग्यारह को या किसी भी ग्यारह को यदि हम यहाँ पे गुणा करते हैं तो ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, पता चला। इस ग्यारह को यदि हम इससे तिरछी गुणा करते हैं तो ये ब्रैकेट में यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा, तो ग्यारह से ग्यारह हमारा कट जाएगा, यहाँ बचेगा माइनस वन। ओके, तो माइनस वन बचा तो इसकी हो गई तिरछी गुणा, तो तीस एकम माइनस तीस और इसकी भी हो गई तिरछी गुणा, तो ये उधर चला गया। अब x square minus three x minus अट्ठाईस, इस तीस को उठाकर हम इधर लेके आए तो माइनस तीस था, इधर आके प्लस तीस। एक बार इस टर्म को दोबारा समझ लीजिए। इस ग्यारह की इस पूरी टर्म से होती है, देखिए ऐसे ऐसे मान लीजिए हमने एक बार यहाँ गुणा कर दिया ग्यारह से, ठीक है, क्योंकि ये ग्यारह है तो ग्यारह से तिरछी गुणा होगी तो यहाँ ग्यारह आ जाएगा, तो ग्यारह से ग्यारह जब कट जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस वन। फिर इस तीस को इससे गुणा करेंगे तो आ जाएगा माइनस तीस। ओके, अब देखिए आगे क्या करना है, x square minus three x, तीस में से अट्ठाईस गया तो दो। अब ये एक द्विघात समीकरण बन चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ए बराबर है वन, बी बराबर है माइनस तीन और सी बराबर है टू। अब इसमें हम लगा देंगे b square minus four a c का फॉर्मूला। तो कैसे लगाएंगे, बी क्या है हमारा माइनस थ्री, तो माइनस थ्री का वर्ग माइनस फोर ए क्या है वन और सी क्या है टू, तो थ्री का वर्ग नाइन। अब ये देखिए ये एक टर्म है तो यहाँ पे माइनस चार एक कम चार, चार दूनी आठ, नौ में से आठ गया तो हमें मिला वन, यानी कि b square minus four a c हमें मिला वन। आगे अब हम इससे एक्स निकालेंगे। एक्स के लिए minus b plus minus root में b square minus four a c upon two a. Okay, तो एक्स बराबर यहाँ पर थ्री, बी क्या है हमारा थ्री प्लस माइनस, और हमारा b square minus four a c आया था वन, तो इसलिए हमने यहाँ वन रख दिया। टू ए, ए हमारा वन है तो टू वन ज़ा टू, ओके। तो हमारा आंसर आ गया थ्री प्लस माइनस रूट में वन अपॉन टू, ओके। अब इसको एक बारी हम वन का वर्ग वन ही होता है, इसलिए हम इसे रूट से बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो एक बारी प्लस में और एक बारी माइनस में, तो three plus one upon two, तीन और एक चार, चार बटे दो, दो से दोनों कट गए तो आया टू, ओके। एक बारी माइनस में three minus one upon two, तीन में से एक गया तो दो, दो बटे दो, दोनों दो से कट गए तो आया वन, ओके। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।